Aurangabad में चौदह एकड़ की फसल में आग लगने से फसल राख के ढेर में तब्दील हो गई। आपको बता दें कि ये फसल सांसद सुशील सिंह की थी। वहीं इस आग से लगभग लाखों रुपए के गेहूं की फसल के जलने का अनुमान लगाया गया है। आग कैसे लगी, इन कारणों का पता नहीं चल पाया है। वहीं सांसद ने इसमें पाए दोषियों को क्षमा नहीं किए जाने की बात कही है।
चौदह एकड़ से तो अधिक में लग गया, थोड़ा बहुत बचा है, एक डेढ़ एकड़ नाम मात्र का गेहूं बचा है। और इसके पीछे आ, किसी न किसी का हाथ है, कोई न कोई साजिश है, क्योंकि देखने से सैकड़ों लोग यहाँ आए और कहीं से अभी तक न तो दमकल के कर्मचारी, न तो किसी ने ऐसा महसूस नहीं किया कि ये बिजली की चिंगारी से या खाना बनने, खाना यहाँ बनता ही नहीं है। बिजली का तार अभी भी देख रहे हैं आप, कहीं कोई गिरा नहीं है, सब कुछ सही है। तो ये आग पश्चिम की दिशा से उधर से लगाई गई है और आज पछिया हवा बहुत तेज है, जिसके कारण पूरे खेत में फैल गया।
वहीं गया के मानपुर के भुसुंडा में फुटपाथ पर लगी दर्जनों फर्नीचर की दुकानें आग की चपेट में आ गईं। वहीं भीषण आग की वजह से पास में बनी झोपड़ियों में भी आग लग गई। वहीं आग पर काबू पाने के लिए दमकल विभाग की गाड़ियों को बुलाया गया, जिन्होंने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। Aurangabad से प्रियदर्शी और गया से अजीत, पंजाब केसरी टीवी।